हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में देखेंगे कि भारत संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आज की इस क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन होगा कि भारत का जो प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ये हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति थे। दूसरा क्वेश्चन होगा कि प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। कौन थे? भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। और भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री की बात करें तो श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। कौन थे? इंदिरा गांधी जी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? यदि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की बात करें तो सी राजगोपालाचार्य होंगे। कौन होंगे? सी राजगोपालाचार्य होंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, प्रथम भारतीय राज्यपाल कौन थे? देखिए, प्रथम भारतीय राज्यपाल की बात करें तो सरोजिनी नायडू थे। कौन थे? सरोजिनी नायडू, ये भारत के प्रथम राज्यपाल थे। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मालवकर थे। कौन थे? जीवी मालवकर। प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जितने भी ये सारे क्वेश्चन होंगे, सारे ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे एसएससी का एमटीएस हो गया, सी सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, जीडी हो गया और स्टेट पुलिस, इन सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से कवर करें और एक बार जरूर क्लास में बने रहें ताकि आपका रिवाइज हो जाए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय पुलिस सेवा में चयनित प्रथम महिला कौन थे? देखिए, भारतीय पुलिस में चयनित प्रथम महिला जो थे ये किरण बेदी थे। कौन थे? किरण बेदी। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत की प्रथम गवर्नर जनरल लुई माउंटबेटन थे। कौन थे? लुई माउंटबेटन। शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला कौन थे? देखिए, यानी कि प्रथम पुरस्कार से सम्मानित महिला की बात करें भारत में तो ये हमारे जो थे भारतीय मदर थे ये मदर टेरेसा। कौन थे? मदर टेरेसा। ये भारतीय थे। कहाँ के थे ये? भारतीय थे, मदर टेरेसा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो होगा भारतीय रत्न से सम्मान प्रथम विदेशी नागरिक कौन थे? भारतीय रत्न से सम्मानित विदेशी यात्री कौन थे? तो खान अब्दुल गफ्फर खान थे। कौन थे? खान अब्दुल गफ्फर खान। संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रथम हिंदी में भाषण देने वाले व्यक्ति कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी, जिन्होंने प्रथम बार हिंदी में भाषण दिए थे संयुक्त राष्ट्र संघ में। मिस वर्ल्ड से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थे? कुमारी रीता फारिया। कुमारी रीता फारिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन होगा, मिस यूनिवर्स जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थे? सुमिता सेन थे। कौन थे? सुमिता सेन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थे? एनी बेसेंट। कौन थे? एनी बेसेंट। भारतीय राष्ट्रीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम महिला कौन थे? तो आशापूर्ण देवी। कौन थे? आशापूर्ण देवी। ये कब मिला था? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन होगा ये होगा, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थे? तो ये बछेंद्री पाल थे। कौन थे? वी वे छेद्री पाल थे। कौन थे? वह छेद्री पाल। दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थे? संतोष यादव। कौन थे? संतोष यादव। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थे? श्रीमती जानकी पटनायक। श्रीमती जानकी पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय सिनेमा की प्रथम अभिनेत्री कौन थे? भारतीय सिनेमा की प्रथम अभिनेत्री की बात करें श्रीमती देविका रानी थी। कौन थे? श्रीमती देविका रानी। प्रथम जनगणना कब हुई थी? प्रथम जनगणना की बात करें अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में प्रथम जनगणना हुई थी। प्रथम भारतीय उपग्रह कौन है? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ये क्या है? प्रथम उपग्रह भारत के हैं। सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा इलाहाबाद, सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा कहाँ से हुई थी? ये इलाहाबाद से नैनी। कहाँ है? इलाहाबाद से नैनी। अगला क्वेश्चन होगा, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से प्रतिष्ठित प्रथम रचयिता है मजरूह सुल्तानपुरी। मजरूह सुल्तानपुरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत की राष्ट्रीय जलेबी क्या है? भारत की राष्ट्रीय जलेबी की बात करें तो ये आपका हो जाएगा, सॉरी, अगला क्वेश्चन होगा, भारत की राष्ट्रीय मिठाई कौन सी है? तो ये जलेबी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? जलेबी। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय ध्वज गीत क्या है? हिंद देश का प्यारा झंडा। ये क्या है? भारत की राष्ट्रीय ध्वज गीत। अगला क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा। कौन है? तिरंगा। ये सारे बेसिक क्वेश्चन है और ये कई बार Quiz में भी पूछे जाते हैं, तो आप लोग एक बार जरूर क्लास में अंत तक बने रहें और सारे क्वेश्चन को एक बार रिवाइज कर लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? भारत का राष्ट्रीय वाक्य जो है ये सत्यमेव जयते है। और ये सारे जो है ये भारत से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। चलिए अगला क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत की राष्ट्रीय गीत जो होगा ये वंदे मातरम, जो कि हमारे भारत के राष्ट्रीय गीत हैं। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? अशोक स्तंभ जो है ये हमारे भारत के राष्ट्रीय चिन्ह है। अगला क्वेश्चन होगा, भारत की राष्ट्रीय मुद्रा रुपया क्या है? भारत के रुपया। भारत का राष्ट्रीय फूल की बात करें कमल। भारत की राष्ट्रीयता क्या होगा? तो भारतीयता होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला जो क्वेश्चन होगा ये होगा भारत की राष्ट्रीय भाषा तो हिंदी। हमारे जो भारत हैं यहाँ की राष्ट्रीय भाषा की बात करें तो ये हिंदी है, जो कि 22 अनुसूची के अंतर्गत आते हैं। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट होगा भारत की राष्ट्रीय लिपि क्या है? तो भारत की राष्ट्रीय लिपि की बात करें देवनागरी लिपि है, और अंग्रेजी लिपि की बात करें तो रोमन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय पंचांग क्या है? ये शक संवत है। क्या है? शक संवत, यानी कि ये एक तरह का कैलेंडर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय नारा क्या है? सत्यमेव जयते, यानी सत्यमेव जयते। ये इससे पहले भी क्वेश्चन रिपीटेड है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन होगा, भारत की राष्ट्रीय विदेश नीति क्या है? तो गुट निरपेक्ष। क्या है? गुट निरपेक्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये है भारत का राष्ट्रीय पुरस्कार है। भारत में किसी भी नागरिक को जो पुरस्कार दिए जाते हैं राष्ट्रीय के, यानी कि सबसे सर्वोच्च पुरस्कार की बात करें तो भारत रत्न, जो कि हमारे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी को भी दिए गए हैं भारत रत्न के, ये उन्हें भी पुरस्कार मिले हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय गान की बात करें तो ये जनगण मन है। क्या है? जनगण मन, जो कि भारत के राष्ट्रीय गान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा, भारत का राष्ट्रीय सूचना पत्र है तो श्वेत पत्र। कौन सी पत्र है? श्वेत पत्र। भारत की राष्ट्रीय नदी की बात करें तो गंगा है। भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी की बात करें तो मोर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन होगा ये होंगे कि भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत के राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत के राष्ट्रीय फल की बात करें आम है। और भारत के राष्ट्रीय पर्व की बात करें तो ये 26 जनवरी गणतंत्र दिवस और 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस, जो कि ये हमारे जो कि आज़ादी और स्वतंत्रता दिवस जो है, गणतंत्र और स्वतंत्रता दिवस, ये हमारे राष्ट्रीय पर्व माने जाते हैं। चलिए अगला जो क्वेश्चन होगा, ये भारत की राष्ट्रीय योजना, यानी कि भारत में जो है राष्ट्रीय योजना की बात करें तो ये पंचवर्षीय योजना है। कौन सी योजना है? पंचवर्षीय योजना है। पंचवर्षीय योजना कब पारित हुआ था? ये 1950 में। और भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब से कब तक थी? तो ये उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ छप्पन तक रही थी। यानी कि पाँच वर्ष में हर एक वर्ष पाँच वर्ष पे पंचवर्षीय योजना के कार्यकाल कितने? पाँच वर्षों की होती है। तो आज का क्लास को यहीं पे एंड करते हैं और जितने सारे आज की इस क्लास में जीके कराए गए हैं, ये सारे बिहार से, ये सारे जो हैं ये भारत से संबंधित क्वेश्चन है, जो कि हर एक एग्जाम में पाँच से छः क्वेश्चन इससे आ ही जाते हैं। और किसी भी आप चीज़ की तैयारी कर रहे हैं और अदरवाइज कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या कोई भी किसी भी आप स्टेट पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट की वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं, अदरवाइज किसी का भी, तो ये आपके लिए बेहतर है। तो आप लोग आशा करते हैं यहाँ तक क्लास में बने होंगे। यदि यहाँ तक क्लास में बने हैं तो एक लाइक बनता है और साथ ही साथ आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसी तरह के वीडियो मिलती रहती। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।